मामला गर्यबंद जिले के देवभोग ब्लॉक का है जहां ब्लॉक शिक्षा अधिकारे कालाले के लिए पात साल पहले नए आफिस के लिए भवन निर्मान कराया था लेकिन खाली पड़े इस नए भवन में अब जानवर भी नहीं रहते दरसल विभाग के अधिकारियों का कहना है कि अभी तक हमें नए भवन की चाबी नहीं सौपी गई है जिसके बाद निर्मान विभाग ने जानकारी देते हुए बताया कि चार साल पहले ही नए भवन की चाबी बी यो ऑफिस को सौपी जा चुकी है वही कुछ लोगों का आरोप ही कि नए भवन के बाद भी पुराने भवन में कारले का मरमत कराके राजिशासन के पैसे का दुरूपियो किया जा रहा है आपको बता दे कि सरकार अधिकारियों की सुविधाओं के लिए करोडों रूपे खर्च करके भवन तो बनवाती है लेकिन कुछ अधिकारियों के उदास इंटा के चलते ये नए भवन अब जरजर हालत में पहुच गए है गर्याबंध में महिला से दुषकर्म करते हैं